दोस्तो नमस्कार स्वागत है मोरिया जी नियु चैनल में दोस्तो एक बार हम फिर उपस्तित हुए हैं आप लोगों के समझ नई जानकाई ले लेकर के दोस्तो दोस्तो मुद्धा PSL का है PSL के लोग ठगे गए है इसलिए बात बंती है PSL पर बात करने की दोस्तो आज हम जान काई देंगे आप लोगों को कि पैसा लेने के लिए हम लोगों को क्या उठाना चाहिए तो पैसा मिलेगा और क्यूँ नहीं मिलने। दोस्तो इस पर सब्सक्राइब के वह हमारी सुस्क्राइबर बाईओं को बहुत बहुत धनिवाद दोस्तों आते हैं अपने मुद्धे पर दोस्तों दोस्तों पियेसेल का मैंञेंजमेंट गदार तो है ही इसमें कहने में कोई शक नहीं यह भंगू सभी लोगों को पेसल में जो निवेशक है एजेंट है सभी लोगों को लूटनी की रणित मना कर एक साधिश के तहत लूट लिया सेबी और लोडा कमेटी इसमें जो जांच इजन से अलगी हुई थी इस सब को सभी को भंगु ने खहिद लिया ऐसा हम कहेंगे दोस्तों इसमें कोई सक नहीं है इसलिए कहेंगे क्योंकि आज लोडा कमेटी के पास जो देने के लिए पेसे निवेश्कू के लिए धन बचा है मात्र 11,000 संपत्ति हैं दोस्तों 11,000 संपत्ति हैं और जो साइड पर दे रखा है कि 29,000 संपत्ति थी उसमें से जो इनके जो ये बेज सकते हैं मात्र 11,000 संपत्ति हैं और 11,000 संपत्ति को बेजने के बाद्र इने पैसा देना है 60,000 करोड निवेश्कों को दोस्तों 60,000 निवेश्कों को 60,000 करोड देना है मोलधन तो किस प्रकार ये देंगे दोस्तों अगर ये मोलधन देते हैं 11,000 संपत्ति को बेंच करके तो कैसे देंगे सवाल उड़ता है दोस्तों कितने महेंगी ये प्रापर्टी बेचेंगे एक तरब ये प्रापर्टी बेजते भी हैं तो बहुत सस्ती दामों में प्रापर्टी को बेज देते हैं ये मुद्दा उड़ता है दोस्तों आज यही कारण है कि पोटा जब चालू हुआ तो उसमें रसीदों को मांगा गया इसलिए मांगा गया दोस्तों कि सारी प्रापर्टियां ये लूट कर साई लोग खागे ये कमेटी ये भंगू के नातेरिस्तिदार ये अनेंजमेंट के लोग ये सेवी ये लोडा कमेटी ये जाच इजनसियां ये सारी के सारी आपस में शीन जपट करके एक दूसरे को अपने के चक्र में यह सब हुआ है दोस्तों अब उनकी मजबूरी है कि रशीदों को मांगना उन जानते हैं कि जब हम रशीद मांगेंगे तो यह अनपण गवान लोग रशीदों को कहां जोगर कर रख पाए होंगे साज रशीदों खो गई होंगी और यह आनलाइन फारम भ भर भी नहीं पाएंगे किसी को जानका नहीं मिलेगी कौन क्या करता है तिरे मर जाएंगे लोग कौन मांगेगा पैसा और गैरा हजार संपत्ति जो है वह साथ हजार करोर की जो देंदारी है इसे मात्र हम बहुत ज़्यदा देंगे तो 25-30 करोर या कम से कम 12-13 करोर में 12-13 हजार करोर में ही निप्टा देंगे इनकी यह रन नहीं थे दोस्तों इस जिस प्रकार पैसा दे रहे हैं देनी की बाते हो रहे हैं जिस प्रकार पैसा मिला लोगों को ऐसे तो यही लगता है दोस्तों कि यह मात्र हम बहुत ज़्यदा ब जाएंगे और जो बचा हुआ धन होगा ये लोडा कमेटी ये सेवी और जो मिले जुले मेनेजमेंट के लोग हैं जो इस सिस्टम में मिले हैं संगठन के लोग भी है इसमें जो मिले हुए लोग हैं जो इस सिस्टम को डिले कर रहे हैं ये साए लोगों की नियत है कि सारे पैस से हमें क्या लेना देना जो इस बात को सोचता है कि हमें इस बातों से क्या लेना देना लेकिन नहीं दोस्तों हम भार्थ के नागरिक हैं हम चुपमार के बैठने वाले नहीं हैं हमें इन बातों में बहुत कुछ सोचना है और हमें कुछ ऐसा करना है ताकि ये बेमानों की बे जीरा हराम किस तरह से करना है दोस्तो इसके लिए हम चाहते हैं दोस्तो एक सोची समझी, गाइल लाइन के तहस्त हमें काम करना है, でした हम बताने वाले हैं आपको, फिर लोग कहेंगे कि यह 0 चैनल वाले की बाते ही कर रहा है, तो दोस्तो दाजीरो चैनल आच्छा चैनल है इससे कहने में कोई शक नहीं है सोसल साइट पर बहुत अच्छा परचार पसार करके जो काम्याबी हासिल जगा जगा उन्हों निकी है उसकी तारीफ है काविल है तो दोस्तो हमें इन लोगों को इन मैनेजमेंट को फसाने के लि इनको गले का फंदा बना दो इसे और सारा व्यास सहित पैसा लो एक पैसा देने पर मजबूर हो जाएगी यह सो प्रसत उमीद है दोस्तों जिस प्रकाह इन लोगोंने भी एमानी हमारे साथ की है उसी प्रकाह हम लोगों को सतर को करके इस काम को करना है 21-22 अगस्त 2014 2014 का जो मुद्दा है वो मुद्दा पहले समझ लिजिए मुद्दा क्या है दोस्तों निवेशक लोग नहीं जानते उन्हें इस बात को बताना बहुत जरूरी है दोस्तों मैं साप कहना चाहता हूँ जो रसीदे आप लोगों को 2014 2014 अगस्त 22 अगस्त 2014 को मिली थी या बाद में मिली थी जिन लोगों के पास रसीदे हैं वो अपनी रसीदे चेक करें उसमें डेट लिखा है जो रसीदे कटने की डेट है उसे डेट को देखें दोस्तों बहुत सारी आपको रसीदे मिल जाएंगी उसमें लिखा है 22 अगस्त 2014 और 21 अगस्त 2014 लिखा मिलेगा दोस्तों और इसका हिसाब सेवी के पास नहीं है जब आईटे लगा कर सेवी से पूछा गया आपके पास 21 अगस्त 2014 22 अगस्त 2014 का डाटा है तब पता चला 22 अगस्त 2014 का डाटा उनके पास नहीं है जब उनके पास डाटा ही नहीं है तो उस उस समय लगभग 15,000 करोड पैसाई कठा हुआ 15,000 करोड पैसाई कठा हुआ सभी ब्रांचों भार्द के सभी ब्रांचों से 15,000 करोड पैसाई कठा हुआ और उस पैसे का हिसाब कहीं नहीं है वो इनके गले का फंदा बनेगा दोस्तो और लगबग 5,000 रसिदे कटी हुई है गले का फंदा बनेगा इसी गले को फंदे को ले करके सारा भुकता लेने का system है दोस्तो और इस system को हमें आगे बहुत तीब्र गत से बढ़ाना है दोस्तो जितने एजेंट हैं सभी लोग एजेंट के इलावा निवेसक भी इस बात को लेकर अक्सर हो सकते हैं कि ये पैसा आतंगवादियों को दिया गया है इसकी जाच होना चाहिए सोसल साइट पर ये चल लहा है कि यकई सकत 2014 बाज सकत 2014 का पैसा जितना है सब आतंगवादियों को को दे दियागा है आतंगवादियों में ही खतम हुआ है इस बात का मुद्दा उठा जा सकता है दोस्तों और इस सिस्टम को अच्छे समझने के लिए हम अपने चैनल से दाजितनों को देखने की बात करते हैं कि जाकर के आप इसे देखिए उसके बाद उसे देखिए और उ नाश्म में कोईश सक नहीं है लेकिन देर न हो जाए दोस्तों देर नग किया जाए क्योंकि देर करने से ही पैसा यही कारण है कि संगठन वाले ये कई सकत 2,000 चोदा, 22,000 की मुद्दे कोई बात नहीं करते हैं क्यों नहीं बात करते हैं इस बात करना चाहिए ये बात उड लाइन पोडलन चालो हो तो रसीदों की मांगना हो रसीदों से क्या मतलब है क्या आपके पास सारा डाटा उठाया नहीं है पेसल के मैनेजमेंट से ब्रांचों से जब हैडाफिस से सारा डाटा उठा है सभी सभी डाटा उठा है उसमें तो सारे डाटे होने चाहिए जब सार और इसी कारण यह संच्धा से भी चोर कही जाती है इसी कारण सुप्रिव कोट पर भी सवाल उठते हैं इसी कारण से भी पर सवाल उठते हैं और लोड़ा कमेटी पर सवाल उठते हैं और अगर इस सिश्टम में लिप ना होती गलत नियत इसका ना होता अगर साप होता तो ग कंगारी तो दी जाती है क्यों नहीं दे जाएगे दिस गरीब दुविए स्कू का पैसा फश्वा है और जो सिष्टम अपनायागा बेमानी तरीखे थे सिष्टम है इस सिष्टम में अगर ठीक से जाथ होती Addis जाथ होती उआ अ